हेलो स्टूडेंट, हम लोग के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में Digital_Marketing किस तरह वर्क करेंगे इसका लेक्चर हम जब लेने वाले हैं। एस ओ पी वन को हम लोग अच्छी तरह से देखते हैं, Digital_Marketing भी हमें समझ में आ जाएगा। एस ओ पी वन में with the help the SEO tool which is the freely available to optimize the website and the write down the following points, ask the teachers examiner to the provide the URL of the website optimize. यहाँ पे उन्होंने बोला है कि website जो भी आपको टीचर या तो कोई एग्जामर आपके सामने रखेंगे उसका ऑप्टिमाइजेशन करना है। एग्जैक्टली ऑप्टिमाइजेशन मतलब क्या करना है, तो उसका ऑडिट करना है। मतलब जस्ट लाइक अगर किसी ने कोई भी कंपनी का, आप कॉमर्स स्टूडेंट है, कोई भी कंपनी का ऑडिट करने के लिए बोला तो उसका, उस कंपनी का ऑडिट करना है। ऑडिट में होता क्या है, चलो वो भी नहीं पता रहेगा आपको, कोई बात नहीं है। लेकिन सिंपली आपको अगर किसी ने बोला कि एक्स वाई जेड कंपनी का ऑडिट करना है और किसी ने क्वेश्चन पूछ लिया आप कौन से कंपनी का ऑडिट कर रहे हो, तो आंसर होगा ही आपके पास कि हम लोग एक्स वाई जेड कंपनी का ऑडिट कर रहे हैं। तो वैसे ही यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन भी देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है name of the website you are the optimize. कौन से website का ऑप्टिमाइजेशन मतलब ऑडिट कर रहे हो, जो भी हम लोग website का ऑडिट करने वाले हैं उसका नाम देना है। उस ऑडिट को टाइटल टैग है क्या, मतलब जैसे कोई company X Y Z company, वो अगर किसी ने पूछा उस कंपनी का कोई एड्रेस है क्या, मतलब वो कौन से नाम से लोगो है क्या उसका, तो आप बोलोगे अगर लोगो होगा तो हाँ बोलोगे, नहीं होगा तो नहीं बोलोगे। वैसे टाइटल टैग है या नहीं है। लेकिन ये सारा चीज़ कहाँ पे मिलेगा, उस कंपनी में। अगर एक्स वाई जेड कंपनी में कौन से कौन से एम्प्लॉय काम करते हैं और कौन से कौन से डिपार्टमेंट है, अगर किसी ने पूछ लिया आपको, जैसे कि कोई बोलेगा आउटडोर डिपार्टमेंट है, कोई बोलेगा इंडोर डिपार्टमेंट है, या तो कोई क्लार्क है वहाँ पे, अलग अलग डिपार्टमेंट। वैसे यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा हुआ है उन्होंने कि whether the side of the header tag, वहाँ पे हीडर टैग है, अगर है तो कौन से कौन से टाइप के हीडर टैग है उसके बारे में इंफॉर्मेशन बताओ। उसके बाद उन्होंने बोला कि उसमें इमेजेस है क्या, उसके अल्टर एट्रीब्यूटेड दिखाओ। अल्ट्रीब्यूटेड मतलब उसके अगेंस्ट कोई शॉर्ट फॉर्म का नाम है तो वो भी बता देना। तो उसके बाद उन्होंने बोला कि आ, उसको यूजिबिलिटी कितना है, मतलब वो ग्रेड में कितना है, मतलब कोई भी company X Y Z company है थी, वो कंपनी ए प्लस है क्या, बी कैटेगरी की है क्या, सी कैटेगरी की है कि एस सी माइनस है, तो उसकी पूरी इंफॉर्मेशन आपको बताना है। लेकिन सच तो ये है, एसईओ मतलब उन्होंने बोला है कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यही टूल की वजह से हम लोग क्या करेंगे, एक website का ऑडिट करेंगे। अभी कोई तो एक website लेते हैं, उसका ऑडिट करते हैं और इस क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे हम लोग लिखना चालू कर देते हैं। तो ऑडिट करने के लिए कौन सी website है जिससे हम लोग इस कम, कोई भी कंपनी का ऑडिट कर सकते हैं। जैसे कि मुझे लगा कि मैं गूगल का ऑडिट करना चाहता हूँ, या तो कोई और भी website है जैसे यूट्यूब का ऑडिट करना चाहता हूँ, या और कोई कंपनी है, जैसे मैं इंटरनेट पे ऊपर कोई कंपनी का नाम डाल देता हूँ। जैसे यहाँ पे आ, मैंने गूगल में डाला, यहाँ पे गूगल में मैंने एक कंपनी, कोई कंपनी नाम लेते हैं, कंपनी का नाम हमारे पास अभी तो अवेलेबल में कौन सी कंपनी ले लूँ, जैसे मानो मैंने बोला कि कोई फूड की कंपनी ले ले, या कोई गिफ्ट की, या तो न्यूज़पेपर वालों की कंपनी में लेते हैं। लास्ट टाइम मैंने एक लेक्चर में लिखा था न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर लिस्ट मराठी। ओके, मैं कोई भी कंपनी की website ले लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पे अलग अलग न्यूज़पेपर के नाम सारे हैं। जैसे कि यहाँ पे कोई website तो नहीं मिल रही है, तो मैंने यहाँ पे ऑनलाइन कोई website है तो मैंने ये website ओपन करके देख लेते हैं। इस website का नाम क्या है, तो अच्छा ठीक है, मिल गया मुझे। यहाँ पे लोकमत करके website मिला हुआ है मुझे। कौन सा website मिला हुआ है? लोकमत। मतलब यहाँ पे W W Lokmat dot com, इस website का हम लोग क्या करते हैं, ऑडिट करते हैं। तो मैं इस कंपनी का नाम ऑडिट के लिए मैंने डिसाइड किया। अगर किसी ने पूछा कि कौन से कंपनी का या कौन से website का आप ऑडिट करना चाहते हो, या तो कौन सी कंपनी आपने चॉइस की हुई है, तो मैंने डिसाइड किया लोकमत डॉट कॉम। अब इस सेकेंड क्वेश्चन के तरफ जाने के पहले हम ऑडिट के लिए कौन सी website यूज़ करेंगे, तो ऑडिट के लिए मैं website यूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पे अलग-अलग नीचे एस ओ पी फोर के अंदर यहाँ पे नीचे नोट में अलग-अलग website के नाम दिए हुए हैं। जैसे मैं यूज़ करने वाला ये website, लेकिन एक बार यूज़ करेंगे, एक बार हम लोग ने अगर उसका ऑडिट कर लिया तो नेक्स्ट टाइम अगर कोई और भी website लेके हम लोग ऑडिट करने को जाएंगे तो वो कम, वो website प्रोवाइड नहीं करते हमें। मतलब कौन सी, ये S E O optimize dot com <coughs> ये अगर website ओपन करता हूँ और बार बार उसे कोई ना कोई कंपनी website का नाम डाल के उसका ऑडिट करना चाहते हो तो वो लोग हमें परमिशन नहीं देते। उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि वो website में जाके लॉगिन करके परचेस करना पड़ेगा हम लोग को। उनकी website में जाके हम लोग को उनके मेंबर्स बनना पड़ेगा, तब जाके हमें बार बार कोई भी कम कोई भी website का ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं हम लोग, या तो ऑडिट कर सकते हैं।
तो मैं एक काम कर देता हूँ, ये जो है ये सेकंड वाला website मैंने इसे राइट क्लिक करके इसे कॉपी कर लिया। कॉपी नहीं करना है आपको, इसका नाम डालना है तो डाल सकते हैं। मैंने कॉपी द लिंक एड्रेस और यहाँ पे जाके उसे मैंने ये एड्रेस मैंने सेंड कर लिया। देखो कुछ तो ऊ रैंक डॉट कॉम करके है। अभी इसमें अगर मैं सामने देखूंगा कि यहाँ पे ऑडिट होता है कि नहीं होता है, मैं कंफर्म नहीं किया हुआ है। मैं सारे website वो ओपन करके देखता हूँ, शायद से नेट स्लो है, ठीक है। मैं और एक मैंने मेरे मुझे विश्वास है कि ये website सही ढंग से ऑडिट करती है, तो फर्स्ट वाली website मैंने सिलेक्ट कर ली है, इसे कॉपी कर ली। देखो कंफ्यूजन नहीं कर रहा हूँ मैं, website का नाम डाल के खाली ओपन कर रहा हूँ website. मैंने website नाम डाला, ओपन कर रहा हूँ, website ओपन हो गई है। यहाँ पे हमें कौन सी website का ऑडिट करना है उसका नाम डालना है। तो अब हम लोग ने डिसाइड किया था कि लोकमत डॉट कॉम करके website है मेरी ये, इसका नाम पूरा नाम मैं यहाँ पे टाइप करूँगा। फॉर एग्जांपल में दिया हुआ है, वहाँ पे मैंने टाइप किया। टाइप क्या किया मैंने, मैं एच डबल टी पी स्लैश ये सब कुछ मिला हुआ है W W dot Lokmat dot com. तो मेरा पहला क्वेश्चन का आंसर मिल गया मुझे। पहला क्वेश्चन क्या पूछा था उन्होंने, name of the website you are the optimize. तो मैंने बोला कि मैं ऑप्टिमाइज कर रहा हूँ लोकमत का, और मैं ऑडिट के ऊपर क्लिक किया। जैसे मैंने ऑडिट के ऊपर क्लिक किया वैसे ही यहाँ पे ऑडिट होना चालू हुआ। देखो प्रोसेस चालू है, स्क्रीन चालू है, प्रोसेस चालू है। यहाँ पे ये लोकमत तो ए प्लस दिखाई दे रहा है, रिकमेंडेशन दिया हुआ है जीरो यहाँ पे। तो मेरे ख्याल से सेकंड क्वेश्चन जो है अपना, उस सेकंड क्वेश्चन में ये आंसर पूछा हुआ है टोटल रिकमेंडेशन आर, तो वहाँ पे मैं जीरो डाल सकता हूँ अगर इन्होंने जीरो लिखा है, नहीं बढ़ गया, यहाँ पे फाइव आ गया, बी प्लस में आ गया यहाँ पे। तो पेज वेरी गुड और ये सब कुछ ऑडिट हो रहा है। 97, 98 तक ऑडिट हो गया यहाँ पे। ऑडिट होने के बाद यहाँ पे पूरे क्वेश्चन आंसर हम लोग देंगे, वहाँ पे क्या क्या पूछा उन्होंने। तो उन्होंने क्या क्या पूछा वो वापस देख लेते हैं हम लोग को। तो सबसे पहले पूछा उसने कंपनी का नाम क्या, आपका आ, कौन सा website आप यूज़ कर रहे हैं, तो मेरा आंसर वो हो गया। यहाँ पे मैं लिखूंगा डब्ल्यू डब्ल्यू लोकमत डॉट कॉम, तो इसका आंसर मेरा पूरा हो गया। तो फर्स्ट आंसर हो गया। तो सेकंड क्वेश्चन पूछा था उन्होंने कि इस ये साइड में टाइटल टैग है या नहीं है, टाइटल टैग है या नहीं है कैसे पता चलेगा। तो मैं डाउन एरो से नीचे जा रहा हूँ, जहाँ पे मुझे टाइटल टैग दिखाई देगा। जैसे जैसे मैं नीचे जा रहा हूँ यहाँ पे टाइटल टैग जहाँ पे मिल गया टाइटल टैग, यहाँ पे टाइटल टैग, यहाँ पे क्रॉस दिखा रहा है। तो क्रॉस क्यों दिखा रहा है, क्योंकि उन्होंने कंडीशन दिया हुआ है आपके जो कैरेक्टर है वो मिनिमम टेन और मैक्सिमम सेवेंटी कैरेक्टर इंक्लूड होने चाहिए विदाउट स्पेस। लेकिन इनके पास तो बहुत सारे कैरेक्टर है ऐसे ऐसे मिला के उनके पास 141 है। लेकिन मुझे क्वेश्चन पूछा गया है कि टाइटल टैग है या नहीं है, तो यहाँ पे ऑडिट करने के बाद सब ऑडिट के बारे में जानकारी आई, वो कंपनी क्या करती है क्या नहीं करती है, सब कुछ ऑडिट आ गया है। तो उसमें अगर मुझे मिल गया कि उसकी बैलेंस शीट, जैसे हम लोग कोई नॉर्मल कंपनी रहेगी तो उसके प्रॉफिट एंड लॉस है क्या, उसका डेप्रिसिएशन है क्या, या तो कहीं पे बैड डेप्स है क्या, ऐसे पूछा जाता है किसी ने बैड डेप्स वैसे वैसे ही मैं पूछ रहा हूँ कि टाइटल टैग है या नहीं है, टाइटल टैग है तो मैं वहाँ पे आंसर दूँगा यस। सेकंड लिखा हुआ है कि हेडर टैग है, है या नहीं है, तो मैं वहाँ पे हेडर टैग फाइंड आउट करूँगा कौन सा हेडर टैग, और है तो कौन से टैग वहाँ पे है। तो अब भी मैं वापस वही website के इधर जा रहा हूँ, मतलब ऑडिट के तरफ, और यहाँ पे फाइंड आउट करूँगा कि header tag, header tag, header, हाँ यहाँ पे कुछ हेडर टैग दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे इमेजेस दिए हुए एच वन हेडर टैग, तो यहाँ पे एच टू से एच सिक्स तक, मतलब यहाँ पे हम लोग के पास क्या क्या दिया हुआ है, एच वन के हेडर टैग है, वैसे उन्होंने बोला है एच वन का हेडर टैग भी है अपने पास, एच टू का भी है और एच सिक्स तक। ये पूरा चार्ट, ये पूरा का पूरा चार्ट यहाँ पे दिया भी हुआ है, हेडिंग वन को क्या टैग दिया हुआ है, सेकंड टैग दिया है, ये पूरा जो लिखा हुआ टेबल है, हेडर टैग, फ्रीक्वेंसी, ये या तो एच वन, ये सारा ये क्वेश्चन का आंसर रहेगा। यहाँ पे आपको ड्रॉ करके लिखना है। <coughs> एग्जाम पेपर रहेगा वहाँ पे ये देख के आपको ऐसे के ऐसे लिखना है। तो फर्स्ट आंसर था हमारा कि हम लोग लोकमत डॉट कॉम का हम लोग ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हैं। सेकंड लिखा है टाइटल है इसमें टाइटल, और उसका लेंथ लिखना है तो लिख सकते हो, अगर नहीं लिखना है तो खाली यस लिख के छोड़ सकते हो। इसमें हेडर टैग है क्या, टैग है, और उसके साथ साथ कौन से कौन से टैग है, तो सारे टैग का चार्ट मैंने यहाँ पे बना दिया। उसके बाद दिया हुआ है image, images use has the alter tag attribute, तो इमेजेस कहाँ पे है, तो इमेजेस में फाइंड आउट करने के लिए नीचे जा रहा हूँ, ये तो बढ़ ही रहा है एच वन एच टू, तो मैं इसे शॉर्ट करने की कोशिश करता हूँ। वापस मैं यहाँ पे हिडन डिटेल करके डाल दिया, और इधर भी हिडन डिटेल है क्या, नहीं तो मिल रहा है। यहाँ पे नीचे जा रहा हूँ मैं इसे, और भी नीचे जाके मैं इमेजेस मुझे फाइंड आउट करना है, क्या करना है, इमेजेस हेडर फुटर और हेडर, हाँ यहाँ तक मेरा एंड हो गया, तो इसको भी हाइड कर देते हैं। ओके हाइड कर लिया। कीवर्ड लिखा हुआ है, अगर कोई क्वेश्चन में पूछा रहेगा कीवर्ड, तो कीवर्ड में उन्होंने सखी भारत, ये कीवर्ड के नाम है।
मतलब हम लोग गूगल में फाइंड आउट करते तब कीवर्ड क्या है, मतलब एग्जाम में अगर किसी ने पूछा कीवर्ड क्या है तो कीवर्ड बता देना है। वहाँ पे जल दिया हुआ है, उन्होंने उसके बाद दिया, अच्छा यहाँ पे आया है इमेज अल्ट अल्ट्रीवेटर्स, अट्रीब्यूटर मतलब उसके अगेंस्ट का नाम। You have the images your page attributors, कितने फाउंड मिले उनके, 299 इमेज मिले हुए और 15 करके दिया हुआ है। तो ये सारा क्वेश्चन का जो आंसर है यहाँ पे लिखना है 299 इमेजेस यहाँ पे लिखना है और उसके आगे उसके बाद दिया हुआ है विजुअलिटी कितना है। तो यहाँ पे मैंने नीचे जाके चेक करने के बाद मुझे यहाँ पे लिंक्स मिला, फ्रेंडली लिंक्स भी पूछेंगे, यहाँ पे मिला। इसका आंसर आएगा एफ। क्या लिखोगे खाली आंसर एफ, और ये भी लिखना है your P page has visibility you show the acrossing, और ये भी सेंटेंस पूरा रैंक के साथ आपको इस क्वेश्चन के आगे आंसर लिखना है। अगर ये आंसर सही ढंग से आता है आपको तो आप वही, वही website को इसे भी फाइंड आउट करना चालू करो तो आपका प्रैक्टिस होगा। नहीं तो वो जो है वो यहाँ तक ही मैंने लिमिटेड रखा था। SOP1 मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अगर आपके पास पीसी नहीं है तो आप मोबाइल में ये website डालना है और उसके जहाँ पे अगर पूछा गया कि website का नाम क्या है तो यहाँ पे website का, ये दूसरी website है मेरी, ये भी website डाल सकते हो। और यहाँ पे कंपनी का नाम डाल दिया आपने, मतलब website का नाम डाला और यहाँ से ओपन करा। मतलब मैंने यहाँ पे एच डबल टी पी जैसे कि लोकमत लिखा हुआ है, वहाँ पे मैंने यूट्यूब डॉट कॉम डाल के देख देते हैं, डॉट कॉम डाला मैंने। अगर इसका ऑडिट करना है तो यहाँ पे चेक करके मैं डालूंगा, तो ऑडिट होगा तो अच्छी बात है। तो ऑडिट में मुझे पूरा ये देखो ऑडिट होना चालू हुआ, मतलब मैं कोई भी website, मतलब ये एक जो क्वेश्चन है कौन सा यूट्यूब डॉट कॉम, मतलब अगर इसका आंसर होता तो मैं देता था इसका यूट्यूब डॉट कॉम। अभी यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, टोटल नंबर ऑफ द क्वेश्चन। तो पहली वाली website में जाके यहाँ पे चेक कर लेते हैं क्योंकि सेकंड वाला ओपन होने के टाइम है। तो उसका मैंने यहाँ पे फर्स्ट में ही देखा था, यहाँ पे लिखा है 15 रिकमेंडेशन मिला ये आंसर। फिर mention the grade, grade, grade पे करना है, उसके पॉइंट देना है, SEO क्वालिटी परफॉर्मेंस सिक्योरिटी है या कौन से कौन से ग्रेड है वो देख लेते हैं। यहाँ पे ये ग्रेड तो पता नहीं किसका दिया हुआ है, हाँ यहाँ पे ए दिया हुआ है, यहाँ पे एफ दिया हुआ है लिंक का, इसका एफ दिया है, इसका बी दिया हुआ, सोशल का ये दिया हुआ है। सिक्योरिटी तो मेरे ख्याल से नहीं दिखाई दे रहा है, तो सिक्योरिटी के लिए आप यहाँ पे कोई हेड ये दिया नहीं है तो वो अपन नहीं दे सकते, या तो ब्लैंक छोड़ दो या तो ढूंढो वहाँ पे सिक्योरिटी दिया है नहीं है, क्योंकि लास्ट टाइम लेक्चर में भी हमें सिक्योरिटी नहीं मिला था इसका। ये देखो ये जो दिखाई दे रहा है ये सारा पेपर का जो भी चार्ट जो भी जैसे भी दिख रहा है, ये सेम ये सेम लेआउट आपके बुक में भी है। अगर बुक के एंड में जाओगे ना तो बुक में ये सारा चीज़ें देखो। <coughs> यहाँ पे देख के भी आंसर दे सकते हैं आप, किसका क्या आंसर देना है। और ये यहाँ पे सिक्योरिटी तो दिया नहीं है, इधर भी सिक्योरिटी मैंने चेक किया था, ये बुक का है, ये website का नहीं है। तो ये website का नहीं, देखो ये आंसर है, ये टैग का उन्होंने दिया, ये दिया हुआ है। यहाँ पे सिक्योरिटी दिया हुआ है देखो, तो ये website में सिक्योरिटी दिया नहीं तो नहीं है करके। तो हम लोग ने जो देखा था सिक्योरिटी के बारे में, तो सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं दिया है, सोशल करके लिखा हुआ है। तो रिफ्रेश रिजल्ट में कुछ हम लोग चेक कर सकते हैं, बराबर ना। तो यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन का आंसर इस तरह था। सेकेंड क्वेश्चन, हाँ मैं वापस जा रहा हूँ सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे वैसे थर्ड और ये वेब, अगर ऑडियो लेंथी लगा तो रिक्वेस्ट है कि सुन लेना, क्योंकि एग्ज़ाम में यूज़ होगा। उसके बाद मैं डेटाबेस का भी आपका जो चैप्टर है वो भी फिनिश करने की कोशिश करूँगा, वो भी एक्सप्लेन करूँगा। डेटाबेस भी इजी है। और उसके बाद जिस जिसको एग्ज़ाम मतलब प्रैक्टिकल एग्ज़ाम मेरे ख्याल से फर्स्ट फरवरी से लेकर ट्वेंटी फरवरी के अंदर प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा आपका, ये फरवरी के। <coughs> तो आप चॉइस करो अपना कौन सा प्रोग्राम आप नेट के ऊपर बना के दिखा सकते हो, या तो ये Digital_Marketing है, या तो आप एच टी एम एल ले सकते हो, या तो जी एस टी का ले सकते हो, और डेटाबेस का मैं अभी पढ़ाऊँगा वो ले सकते हो। आप चॉइस करो, मुझे ये प्रोग्राम सर मुझे अच्छी तरह से आता है, मैं बाहर करके रखा हुआ लिख के भी दे सकता हूँ या कंप्यूटर पर टाइप कर सकता हूँ, वही प्रोग्राम आपको दिया जाएगा। लेकिन उसके लिए आप क्या करोगे, एक या दो प्रोग्राम आप चॉइस कर लेना, उसे बाहर करो और आपके रोल नंबर और नाम के साथ मुझे वो प्रोग्राम आप व्हाट्सएप पे सेंड करोगे तो मैं आपको वही प्रोग्राम आपको प्रोवाइड करूँगा। हाँ, क्वेश्चन की तरफ जा रहा हूँ मैं यहाँ पे वापस। एसओपी हम लोग का टू था डिजिटल में, इसके सब नाम डाल दिए, इसमें से हम लोग को सिक्योरिटी नहीं मिला। Check the broken link and the images, मतलब ब्रोकन लिंक भी चेक करना है और इमेजेस भी चेक करना है। तो यहाँ पे ब्रोकन लिंक और इमेजेस कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे सेंटेंस देखना चालू करो। तो यहाँ पे लिंक तो मिला मुझे, लेकिन ब्रोकन लिखा हुआ क्या किधर, यहाँ पे बैक लिंक लिखा हुआ है, नंबर ऑफ द लिंक लिखा हुआ है, फ्रेंडली लिखा हुआ है, ब्रोकन लिंक तो मुझे नहीं दिखाई दे यहाँ पर पे। अगर सेंटेंस में लिखा रहेगा तो ब्रोकन लिंक नहीं दिया हुआ है। चलो इमेजेस है क्या देखते हैं इसके साथ। इमेज मेरे ख्याल से इमेज हम लोग ने लास्ट टाइम देखा था, ये लिंक ही है, चाइल्ड पेज लिंक है।
देखो मैं भी सर्च ही कर रहा हूँ, आपको भी सर्च करके देखना है। मोबाइल पे ही वो website का नाम डालोगे तो आपको भी डिटेल्स मिल जाएगी। यहाँ पे शो फ्री, यहाँ पे इमेज लिंक भी नहीं दिख रहा है मुझे अभी। हाँ, इमेज अल्टर लिंक है, इमेज अल्टर है, इमेज लिंक चाहिए अपने को। यहाँ पे लैंग्वेज सुपी, यहाँ पे मुझे, हाँ यहाँ पे कुछ दिख रहा है लिंक, ये सब लिंक का ही है शायद से, ये लिंकेज है, ये देखो यहाँ पे मिला लिंक, तो लिंक ये दिखाई दे रहा है, उन्होंने आ, लिंक में यहाँ पे लिंक दिया है, ठीक है। लिंक लोअर प्रॉपर्टी दिखा रहा है, लेकिन लिंक में कुछ ऑप्शन नहीं है। ब्रोकन लिंक, ब्रोकन लिंक मेरे ख्याल से नहीं मिल रहा है, तो मैं दूसरा तरीका यूज़ कर रहा हूँ। ये जो है मैंने ब्रोकन लिंक को मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया, कॉपी नहीं हो रहा है तो मुझे टाइप ही करना पड़ेगा। मैंने कॉपी किया और जहाँ पे एडिट है इसका सर्च में, सर्चिंग कहाँ पे, फाइंड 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 तो नहीं मिल रहा है मुझे, मिला। और यहाँ पे मैंने नाम डाल दिया और मैंने सर्च किया तो नहीं मिला है। ब्रोकन मिल रहा है क्या देखते हैं, नहीं। यहाँ पे लिंक, लिंक 25 है, लिंक में यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, तो लिंक में जाऊँगा तो ये लिंक है यहाँ पे, हाँ देखो यहाँ पे लिंक है सारे, ब्लैंक लिंक है, फ्रेंडली लिंक है। और इमेजेस, इमेजेस के लिए मैं इमेज करके मैं डाल दूंगा। इमेजेस में इमेजेस लिखा है ना अभी, और कुछ नहीं लिखा है ना। और इमेजेस लिखा हुआ है, तो इमेजेस मैंने यहाँ पे इमेजेस इसने अल्टरनेट इमेजेस दिया हुआ है, तो इमेजेस वही है, उतना ही है। तो आपको दोनों तरफ क्या करना है, चेक द यस करके डाल देना है। आपने जो क्वेश्चन सोल्व किया था उसमें भी सेकंड में रहेगा। उसका social media लिंक है क्या, if given the name the social media. अभी social media लिंक ढूंढना पड़ेगा। social media लिंक मतलब जैसे कि इंस्टाग्राम है, जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पे कीवर्ड है, फेसबुक है, social media का कोई नाम दिख रहा है तो वहाँ पे हम लोग देख सकते हैं।
H T M L S N ये दिया हुआ है, यहाँ पे लिंक है, number of details, tag, tag good, Facebook लिखा हुआ है, फेसबुक ये देखो नाम दिखे हुआ है, कनेक्टिंग है, लिंक है, बराबर ना, फेसबुक को लिंक है, सोशल रिजल्ट दिया हुआ है देखो उन्होंने, और सोशल रिजल्ट में उन्होंने अच्छा रिजल्ट है उन्होंने बोला है, फेसबुक है, नाम दे सकते हो, ट्विटर्स है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन दे सकते हो, यूट्यूब है। ये सोशल मीडिया का कहाँ पे दिया है, यहाँ पे दिया हुआ है। <coughs> और इसके बाद ये ट्यूटोरियल यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड आने वाला है, तो दोनों में से ही आपको क्या करना है, चॉइस करना है, आपको अच्छी तरह से कौन सा आ सकता है। और वही मुझे आपका मोबाइल, सॉरी आपका रोल नंबर, डिवीजन और प्रोग्राम का नाम, Digital Marketing S O P one या Digital Marketing S O P two, सब लोग एक ही मत चॉइस करना, इजी गिरे इसके लिए, क्योंकि सबको अलग-अलग मिलेगा, बाद में मुझे चॉइस करना नहीं पड़े। तो सिंपली एक छोड़ के एक बाहर करना चालू करो। Thank you.